सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? पहला चैप्टर वह चिड़िया जो है सबको समझ में आ गया होगा और आपने बहुत अच्छी अच्छी पिक्चर बनाई चिड़िया की, बहुत अच्छा लगा। चलिए दूसरा पाठ शुरू करते हैं। दूसरा पाठ है बचपन, कृष्णा सोबती जी द्वारा लिखा गया है। पाठ को पढ़ाने से पहले मैं आपसे एक बात पूछती हूँ, क्या आपने कभी अपने दादा दादी, नाना नानी से एक बात पूछी है? अगर नहीं पूछी तो पूछना कि उनका बचपन कैसा था, तो उनके चेहरे पर एक अजीब सी खुशी आ जाएगी, वो खुश हो जाएँगे और आपको अपने बचपन की बहुत सारी बातें बता देंगे। वो बताएँगे कि आपका बचपन और उनका बचपन किस प्रकार भिन्न है। तो ये जो पाठ है बचपन, इस पाठ के माध्यम से लेखिका कृष्णा सोबती जी ने अपने बचपन के विषय में बताया है। सोबती जी कहती है कि मैं अब इस उम्र में पहुँच गई हूँ कि मैं आपकी दादी या नानी हो सकती हूँ। वो बताती हैं कि बचपन में जब वह छोटी थी तो उन्हें सब जीजी कहकर पुकारते थे। आगे वो बता अपने कपड़ों के विषय में बताती हैं कि जब वो छोटी थी तो उन उन्हें रंग बिरंगे गहरे रंग के कपड़े पहनना बहुत पसंद था। कभी कभी वो झालर वाले फ्रॉक पहनती थी, कभी कभी वो फ्रिल वाले फ्रॉक पहनती थी। अब आपके पास भी बहुत सारे कपड़े होते हैं, आपके शादी के अलग होते हैं, स्कूल जाने के अलग होते हैं, कहीं छोटे मोटे फंक्शन के अलग होते हैं। तो वो कहती है ऐसे ही मेरे पास बहुत सारे ड्रेस थी और मुझे वो पहनना बहुत अच्छा लगता था। और वो आगे कहती हैं कि अब जब मैं बड़ी हो गई हूँ तो अब मैं केवल घेरदार कुर्ते और पजामी पहनती हूँ। पहले मुझे गहरे रंग पहनना बहुत पसंद था, परंतु अब मैं हल्के रंग के कपड़े पहनती हूँ। शायद उम्र का प्रभाव है, इसीलिए मैं ऐसे कपड़े पहनती हूँ। आगे वो बताती हैं कि उनके घर में एक नियम था कि उनके जो मोजे हैं वो स्वयं धोने होते हैं। घर में नौकर या नौकरानी उनके मोजे नहीं धोते थे। उन शायद उनके माँ बाप उन्हें यह सिखाना चाहते थे कि हमें अपना कार्य स्वयं करना चाहिए, इसीलिए वो उन्हें बचपन से ही इस कार्य की उन्होंने आदत डाल दी। तो वो अपने मोजे स्वयं धोती थी। अब हमने ड्रेस की बात की, अब ड्रेस के साथ जूतों की बात ना हो तो ऐसे कैसे हो सकता है? आपके पास ही बहुत सारे जूते होते हैं अलग अलग ड्रेस के अलग अलग जूते। ऐसी लेखिका भी अपने जूतों के बारे में बताती हैं। वो बताती हैं कि उन्हें अपने जूतों पर पॉलिश स्वयं ही करनी होती थी। कोई भी उनके जूतों पर पॉलिश नहीं करता था। आपकी तो मम्मी कर भी देती हैं कभी, लेकिन उनके यहाँ पर पॉलिश अपने आप ही करनी होती थी। वो क्या करती थी, अपने जूते पर पॉलिश लगाती और फिर कपड़े से रगड़ रगड़ कर उन्हें साफ़ करके चमका देती। अपने बचपन के विषय में आगे बताती हुई लेखिका कहती हैं कि प्रत्येक शनिवार को उन्हें कैस्टर ऑयल यानी अरंडी का तेल और ऑलिव ऑयल यानी जैतून का तेल पीना पड़ता है। उन्हें वो पीना पड़ता था और लेखिका कहती है कि प्रत्येक शनिवार को उन्हें उसे पीने में इतना अजीब सा लगता था कि जिस गिलास में, एक छोटा सा गिलास था जिसमें मात्रा के निशान लगे होते थे। आपने देखा जब डॉक्टर आपको दवाई देता है तो एक होता है उसमें होता है पाँच एम एल, दस एम एल, ऐसे ही उनके घर में एक छोटा सा कांच का गिलास था जिसमें एम एल के निशान लगे हुए थे। तो लेखिका कहती हैं कि मुझे उस गिलास को देखते ही उल्टी आनी शुरू हो जाती थी, लेकिन वो पीना पड़ता था। वो कहती हैं कि शायद अगर हमें वो ना पिलाया जाता तब भी हमारी तबीयत ठीक ही रहती। फिर वो अपने बचपन की तुलना आपके बचपन के तुलना आपके बचपन से करती हैं। वे बताती हैं कि हमारे ज़माने में टीवी, वीडियो, फ़ोन, लैपटॉप आदि नहीं होते थे। हमारे ज़माने में ग्रामोफोन होते थे। वो कहती हैं कि अब आप टीवी में गाने सुन सकते हो, वीडियो देख सकते हो, हम केवल गाने सुन सकते थे ग्रामोफोन में। और आगे कहती हैं कि जब वो छोटी थी तो जो उनके स्नैक्स थे, आप लोगों के स्नैक्स तो बहुत सारे होते हैं, जैसे कि pizza, burger, chowmein, chilli potato. वो कहती हैं कि नहीं, हमारे यहाँ पर जो स्नैक होते थे हमारे समय में वो कचौड़ी और समोसा होते थे। अब जो उस समय के कचौड़ी और समोसा हैं वो अब बहुत सारी चीज़ों में बदल गई हैं, जैसे पेटीज हो गया है, पिज़्ज़ा हो गया है, बर्गर हो गया आदि में बदल गए हैं। और हमारे ज़माने की कुल्फ़ी अब आइसक्रीम में बदल गई है। लेखिका आगे कहती है कि हमारे ज़माने में कोक, पेप्सी कोई नहीं पीता था, लेकिन उस समय उस समय जो फल, फलों के शरबत पिए जाते थे, जैसे सहतूत के फल का शरबत, फलों के शरबत पिए जाते थे, कोक पेप्सी नहीं पी जाती थी। अब लेखिका कहती है कि वो जब शिमला में रहती थी तो उन्हें शिमला में बिताए हुए दिन बहुत याद आते हैं। उनका घर पहाड़ियों के ऊपर था और उन्हें मॉल तक जाने के लिए घर में प्रत्येक सदस्य की ड्यूटी लगी हुई थी। वो ड्यूटी निभा, ब्रेड खरीदने के लिए मॉल जाना होता था। तो वो सब अपनी अपनी बारी का इंतज़ार करते थे। तो लेखिका भी कहती है कि मैं भी ब्रेड जाने के लिए, लेने जाने के लिए जाती थी। वो बताती है कि हफ़्ते में एक दिन हमें चॉकलेट मिलती थी। अब आपने देखा है कि चॉकलेट सब बच्चों को पसंद होती है। लेखिका बताती है कि हमें केवल हफ़्ते में एक चॉकलेट मिलती थी। अब कोई कोई बच्चा क्या होता है, जहाँ मिला वहीं खाना शुरू कर देता। तो लेखिका कहती, नहीं, मेरा स्वभाव ऐसा नहीं था। मैं क्या करती थी, चॉकलेट लेकर रात को बिस्तर में लेटकर मज़े ले लेकर खाती थी। लेखिका आगे बताती हैं कि शिमला की जो घुड़सवारी थी, लेखिका को घुड़सवारी करना बहुत याद आता है। और सबसे बड़ी चीज़ उन्हें क्या आती है, शिमला ब्रिज पर मिलने वाला चना ज़ोर गरम और उसके साथ चूरन, उसे बहुत याद आता है। और वह कहती है कि वो उस चूरन को बड़े ही चटकारे ले लेकर खाती थी। और लेखिका आगे शिमला की खूबसूरती को बहुत याद करती है कि शिमला की खूबसूरती बहुत ही सुंदर है। यदि कोई वहाँ पर जाए तो वहाँ पर कई सारी चीज़ें होती हैं, शिमला ब्रिज ज़रूर घूमने जाए। तो लेखिका कहती हैं कि शिमला जो वहाँ का में जो चर्च है, उसकी घंटी बजती हुई ऐसे लगता था कि जैसे बहुत ही सुंदर वातावरण हो गया है। और सूर्यास्त के समय ढलता ढलता हुआ सूरज शिमला की खूबसूरती को बढ़ा देता है। इसके बाद वो एक शिमला मॉल में कालकाजी ट्रेन का मॉडल रखा हुआ था, वो भी लेखिका को अब तक याद है। वो कहती है कि वो ट्रेन का मॉडल था, उसमें छोटे छोटे डिब्बे और पटरी और इंजन, बाकी सब चीज़ें उसमें रखी हुई थी। लेखिका को वो अब भी याद है। लेकिन उस हम, उस समय में अब जैसे आपको अब कहीं बहुत जल्दी जाना होता है तो आप लोग क्या करते हो, फ़्लाइट की टिकट बुक करते हो और चले जाते हो। लेकिन उस समय ऐसा नहीं था। उस समय यदि जल्दी जाना होता था तो केवल ट्रेन ही थी, ट्रेन के द्वारा ही जल्दी जाया जा सकता था। तो लेखिका कहती हैं कि उन्हें जल्दी जब उन्होंने हवाई जहाज़ उनके लिए बहुत बड़ी चीज़ थी और जैसे ही हवाई जहाज़ उनके घर के छत के ऊपर से गुजरता तो सभी घर बच्चे बाहर निकलकर ताली बजा बजा कर फ़्लाइट को देखते और बहुत खुश होते। लेखिका आगे बताती है कि बचपन में उन्हें चश्मा लग गया। अब आँखें कमज़ोर थी, चश्मा लग गया। तो डॉक्टर ने जो है उन्हें बताया कि वो दूध नहीं पीती हैं और कम रोशनी में काम करने के कारण उन्हें चश्मा लग गया। उन्हें डॉक्टर ने कहा कि दूध पिया करो तो तुम्हारा चश्मा उतर जाएगा, परंतु ऐसा नहीं हुआ। एक बार जो चश्मा लगा तो उसमें नंबर बढ़ता ही चला गया। उनके जो चचेरे भाई थे, अब आपने देखा जब छोटे भाई बहन होते तो एक दूसरे को बहुत चिढ़ाते हैं, तो उनके चचेरे भाई उन्हें चिढ़ाते थे, लड़की सोचे दूर की, सूरत बनी लंगूर की। तो उन्हें यह बहुत बुरा लगता था। एक बार वो अपने आप को शीशे के सामने देखकर उसने कहा, सच में लगता है मेरी सूरत लंगूर की हो गई है। और लेखिका को अपने बचपन में हिमाचली टोपियाँ लगाने का भी बहुत शौक था। उनके पास बहुत सारी टोपियाँ इकट्ठी हो गई थी। तो देखा लेखिका के बचपन और आपके बचपन की कितनी तुलना है की है लेखिका ने। तो आप इसे एक बार फिर अच्छे से रीड करें और समझने का प्रयास करें। धन्यवाद।